दोस्तो आज है बोल्ट स्विंग और ये पतले रिस्ट के लिए पतले कलाई के लिए एक बैस्ट स्मार्ट वाच है क्योंकि भाई लार्ज डिस्प्ले है और ब्लेजर आपको बहुत ज़्यदा स्लिम देखने को मिल रहा है इस वाच में 1.91 इंच का लार्ज डिस्प्ले नोंने फिट कर रहा है और साथी में मेटलिक फ्रेम भी है इसमें और अनुदर फीचर देखे तो वाच का बॉक्स उपर का प्लास्टिक हटा लेते हैं तो उपर आपको बॉर्ट स्विंग का ब्रैंडिंग देखने को मिल रहा है और वाच के दोनों साइट ब्रैंडिंग है नीचे के तरफ मूबाइल आप डाउनलोड करने का बार्कोड है पीछे के तरफ ऊपर की फीचर कर लेना है तो 3 months का extra warranty मिलेगा और पीछे पूरा प्रोसीजर है और यह है यूजर मैनुवल जिसके अंदर इनोन अपने थोड़े बहुत फंक्शन को प्रेंट कर रहा है और कुछ नहीं है और यह इसका चार्जिंग के बार लेंद आप देख सकते हैं और कॉलिटी में अब मिलीमीटर ब्रत है 350 मिलीमीटर जिस विए से पत्रे रिस्ट के लिए एक बेस्ट स्मार्ट वाच बन जाता है क्योंकि इसका एरिया काफी ज़्यदा चोटा है और वाच का थिकने से अल्ली 10 mm जो की काफी ज़्यदा स्लिम है और आप जो मैट ब्लेक प्रेम देख रहे हो य कर के तो यहां पर फिट है का मारइक और पीछे के साई इन्होंने अपने सारे सेंसर को फिट कर रखा है और फीचर्स को प्रिंट कर रखा है quality का strap आपको यहां देखने को मिल रहा है बहुत जदा बढ़िया premium quality नहीं है क्योंकि भाई stretchable नहीं है और stretchable strap आपको पता यह कि quality में best होता है और metallic buckle आपको यहां पर available मिल जाएगा बकल की उपर bold के branding को इन्होंने print कर रखा है और watch को on करते हैं यहां पर आपको 1.9 इंच का 240 x 280 पिक्सल का resolution देखने को मिल रहा है जिस वह से display का quality काफी बढ़ी है बचाट range के watches में जैसा होता है वैसा और दोस्तों आप side का bezel देख रहे हो बहुत ज़्यादा slim bezel आपको इस watch में देखने को मिल रहा है डिस्प्ले बढ़ा और ब्रेजर सिलिम इसलिए भाई मैं आपको बोला कि पतले रिस्ट के लिए यह एक best smart watch है अगर आपके हाथ का कलाई पतला है ता भाई perfect लगेगा आपके हाथों पे और color reproduction आप देख सकतो color reproduction भी ठीक ठीक है और अब यह close look watch के UI के तरफ screen के उपर अगर आप long touch करते हो तो यहां से आप watch faces change कर सकते हो total दो ही watch faces को आप अपने according customize या edit कर सकते हो एक है custom watch faces दूसरा है cloud watch faces और उपर के साइस rate करने पर कोने में आप एक chain का symbol देख रहे हो इसका यह मत्तब है कि mobile app के साथ watch connect है नहीं और calling का symbol है calling features on है नहीं और side में battery time और week date का info भी available मिल जाएगा और इस watch का यह चीज़ काफी बढ़िया लगा कि music control को shortcut में दे रखा है आप यहां से calling features को on off कर सकते हो इसके नीचे आता है settings settings के अंदर पहला option है style switch तो यहां पर आपको total 3 style देखने को मिल रहा है style 1 आप देख सकते हो कुछ ऐसा दिखता है list है जो की बहुत ज़्यादे informative है क्योंकि नाम लिखा है कि क्या function है और style 2 आप honeycomb type का है यह भी काफी बढ़िया लग रहा है देखने में लेकिन informative नहीं है क्योंकि नाम ने लिखा कि क्या function है और 3 आप देख सकते हो group है और loop है मतलब continue होता रहता है कभी रुपता नहीं है यह भी अच्छा ही है आपकी मर्जिब है आपको कौन सा पसंद हो आप वो लगा सकते हो display settings में पहलो option है brightness इसके नीचे है screen time तो यहाँ पर आपको minimum 5 seconds और maximum 30 seconds का screen on time देखने को मिल रहा है इसके नीचे आता है rise to wake तो rise to wake करने के बाद हाथ उठाने के बाद कितने time तक display on रखना है आपको वो है यह मैंने maximum 6 seconds लगा रखा है मेको 6 seconds चाहिए minimum 2 seconds है battery के अंदर आपको battery saving mode available मिल रहा है इससे brightness लोप है जाता है और vibration off हो जाता है पूरा watch silent हो जाता है सकते हो साथ ही में incoming call तो receive होगा लेकिन नाम सो नहीं होगा सिर्फ numbers होगा क्यूंकि आपने protection लगाया है फिर आता है system system के अंदर है system info shutdown reset तो बस settings के अंदर इतना ही था back आने के बाद आप यहां से wake up hand gasher को on off कर सकते हो फोन का symbol देख रहे हो यह है find my phone तो इसके उपर स्राइड वाले notification में बहुत ही ज्यादा useful features को नहीं अट कर रखा है और अगर आप राइट साइड करते हो तो यह है पूरे दिन भर का activity तो आप देख सकते हो पूरे दिन भर का इसको अपने according align कर सकते हो कि आपको पहले कौन सा function चीए उसके बाद कौन सा चीए sports और weather add नहीं था अभी मैं add कर देता हूं तो यह function काफी बढ़ी अलगा मुझे weather कुछ खास informative नहीं है क्योंकि upcoming days का weather info नहीं है शिर्व present day का ही है exercise आप जो भी mobile app से exercise को add करोगे वो सारे यहा available मिल जाएगा और अगर अप left side slide करते हो तो यहां पर भी आपको date week और time का info available मिल रहा है साथी में weather का info भी available है और यहां पर आप चार आइकन देख रहे हो यह है आपके recent activities और नीचे के side slide करने पर पूरे दिन भर का notification आपको यहां पर receive हो रहा है button को press करने पर भी यहां पर थोड़े और function आपको pop-up होता हुआ दिखाए दे रहा है जिसमें से पहला है calling features इसके बाद है voice assist calling features कौन करोगे तभी voice assist काम करेगा नहीं तो काम नहीं करेगा फिर है activity data, sports, sports data, heart rate, sleep data, blood pressure, blood oxygen, message, weather, female, music, breathe, training, stopwatch, timer, alarm clock, UPI, QR code यह है payment receive QR code जितने भी UPI available है वो सारे ही आप यहां से आप add कर सकते हो इसकी नीचा आता है social link आप यहां पर भी QR code add कर सकते हो अपने social media का किसी को share करना होतो कि भाई scan mark के follow कर ले टाइक फिर आता है find phone settings settings हो यह जो कि मैंने आपको पहले बताया और high demanded missing features देखे तो calculator और game नहीं इसके अलबाद सब कुछ आपको इस watch में available मिल रह है तो भाई audio को बंद कर देना इससे क्या होगा आप phone में जो कुछ भी activity करोगे YouTube वीडियो देखोगे रील देखोगे series देखोगे या फिर game खेलोगे तो आवाज phones आएगा या फिर wireless TWS आएगा और सिरिफ और सिरिफ calling के time में watch का speaker and my काम करेगा तो भाई इस features को कर लेना इस से watch का battery भी बचेगा और speaker का life भी बढ़ेगा और incoming calling के time आप सिरिफ call cut कर सकते हो call pick कर सकते हो और कोई features नहीं है और calling के time watch vibrate करता है और वो ringtone बचता है जो कि आपने phone में लगा रखा होगा और बहुत ज्यादा धीरे बचता है और call pick करने के बाद आप call cut कर सकते हो और call को mute कर सकते हो और कोई adjustment नहीं है और साथी में ये वाश शोचल मीडिया के call को भी support करता है लेकिन incoming call में number show होता है नाम शो नहीं होता calling features off करने के बाद भी calling का notification ये watch आपको provide करता रहेगा और साथी में social media के incoming call के notification को भी show करता है calling features off करने पर और call खतम होने पर भी एक notification देदेगा calling features on करो off करो notification आपको time to time receive होता रहेगा और notification receive होने पर watch vibrate करता है और display भी on हो जाता है और जैसे के आप देख सकतो ये watch Hindi and English language को proper तरीकी से support कर रहा है मैंने multi language के साथ experiment किया था result आपके सामने है और watch सा connectivity काफी बढ़ी है जैसी आप calling features को करेगा phone में call pick करने पर भी watch का speaker माईक ही काम करता है उसके बाद आपको phone से transfer करना पड़ेगा अपने phone में अगर आपको phone में बात करना हो तो watch में features नहीं है calling features देखे तो call records आप देख सकते हो कुछ ऐसा दिखता है incoming और outgoing का info available है साथ ही में time का info भी है लेकिन date का info नहीं है और और डाइलर आप देख सकते हैं इसका कुछ ऐसा है normal सा यह सारे watches की तरह दोस्ता आप देख सकते हो कि मैं भी हूँ calling पर और अभी आप सुन सकते हो कि calling के साथ कैसा मैं experience आपको यह प्रवाइट कर रहा है आपको मेरा आवाज एक्दम के लिए सुनाई दे रहा है या नहीं अब आप सुनो कि अगरा पर आप पर यहाँ को ऐसे लावाज को आप करोंगे तब कैसा आवाज को ग्रैप करेगा तो बस दोस्तों आवाज में बात कर रहा हूं बहुत जदा धीरे नहीं बहुत जदा राउट नहीं जैसे कि मैं आपके सामने बात करता हूं सेम वैसे ही आवाज में और अदी आप कि लिए ही सुन से एक टेस्ट कर लेते हैं और दो सब्सक्राइब करने का जो पावर चनन है यह अवरेज है और वाच का फाइंड मैं फोन एक दम पॉफेटली काम कर रहा है अगर आपका फोन सेलेंट में भी होगा तब बज़ेगा हर बार बज़ेगा और यही रिंग दोन बज़ेगा जो कि आप अब सुन रहे हो आप रिंग्टोन को चेंज नहीं कर सकते यूजर एक्सपीरियन्स के बारे में बात करें तो यूजर एक्सपीरियन्स बैस लगा और वाच का राइस टू हैंड वेकप हैंड गेस्टर एकदम पॉफेक्टली काम करता है जब भी आप हातों को उपर उठाओगे तो डिस्प्ले हमेशा ओन हो जाता है कभी भी मिस आउट नहीं होता और हात नीचे करने से आटोमेटिक डिस्प्ले ओफ हो रहा है तो बैटरी स स्क्रीन ओन टाइम लगा रखा होगा 5-30 सेगंड्स का वो टाइम खतम हने के बाद ही डिस्प्ले आटोमेटिक ओफ होगा और इन्होंने कहा है कि 1000 नेट्स का पीक ब्राइटनेस आपको इसमें देखने को मिल रहा है और आप देख सकते हैं कि मैं सनलाइट में इस वाच का इस्तमाल कर रहा हूं तो 1000 तो नहीं लेकिन 600 नेट्स का पीक ब्राइटनेस होगा इस वाच में आप देख सकते हो आपको वाच प्रवाइड करेगा मतलब सुमिंग पूल नदी तालाप में अगर आप यह वाच पैन के उत्रो तो एक मीटर से गहरा नहीं जाना है वाच पैशर होता है वाच खराब हो सकता है और दोस्तों इस वाच में यह चीज काफी बढ़िया लगा कि इसमें आपको ओलिफोबी कोटिंग देखने को मिल रहा है जिस वाएसे धूल मत्टी गंदी की इजीली डिस्प्ले की पर चिपकेगा नहीं और इस फीचर्स के होने क में और इस प्यूट पे भी मैं फाइट्रेस कर रहा हूँ और रिजल्ट आपके साफ़े तक चाहीं पर रहा है सामने हैं मैं क्या बता हूँ आप खुद देखो भाई खोड डिसाइड करो आपको कैसा लागा एस्प्यू टू का एकॉरिसीड चलिए अब एक स्टेप टेस्ट भी कर लेते हैं 49 स्टेप्स 68 स्टेप्स वन्समोर 87 स्टेप्स टोटल तो दोस्तो यह है स्पोर्स मोर पॉफेक्ट है वन्समोर वो हो नीची चला गया अब आप देख सकते हो पॉफेक्ट है बरो पॉफेक्ट एक्टम सही काम कर रहा है तो दोस्तो जैसिका आपने देखा कि वाच का स्टेप टेस्ट का एकॉरिसी काफी बढ़िया है जिस वाए से डिस्टेंस टेख भी एकटम पॉफेक्ली काम करता है चाहे वो इंडोर हो या आउटडोर और सिर्फ भागते दौरते वक्ती ट्रैक करता है नॉर्मल वाइक राइटिंग के टाइम या फिर काड ड्राइविंग के टाइम ट्रैक नहीं करता है और कैलरी बन भी वाच का काफी बढ़िया है बैटरी बैकप मुझे वाच प्रवाइट किया मैं अप्रॉक्स 20-30 मिनिट कालिंग के लिए इस वाच का इस्तेमाल कर रहा था और दिन रात वाच मेरे फोन के साथ था कनेक्ट और मैंने सारे ही अलर्ट को आफ कर रहा था और विदाउट कालिंग अप्रॉक्स 4-5 डे का बैटरी बैकप आपको ये वाच इसी री प्रवाइट कर देगा मैं दो दिन यूज किया थो तो पूरा 100% से 0 हो गया था मेरा और इसका चार्जिंग टाइम अप्रॉक्स 2 आवर से 10 वाच चार्जर से तो इहीं पर आप देख सकते हो कि वाच आपके फोन के साथ कनेक्ट है नहीं और वाच में चार्ज कितना है बोल्ट एज स्विंग को एज लिख दिया नाम में थोड़ा मिस्टेक हो रखा है और वालेट के अंदर आप पेमेट रिसीव QR कोड एड़ कर सकते हो पेमेट के अंदर आपको शोचल मीडिया के अलावा अनदर सारे मूबाइल आप का नोटिफिकेशन रिसीव हो रहा है फिर है अलाम रिमाइडर इसके नीचे आप डाइल लाइबरी देख सकते हो तो इसके अंदर आपको सारे cloud watch faces available मिल रहा है 100 cloud watch faces इन्होंने provide कर रखा है आप देख सकते हो भाई quality में जबरदस्त है और यहीं पर ही जो पहला watch faces है यही है custom watch faces तो आप इस watch के background में कोई भी image लगा सकते हो जो भी आपका मन करें इसके अलाबा आप time का position change कर सकते हो चार format देखने को मिल रहा है वासित्ता ही customization है, customization काफी कम है sports push में आपको 100 sports mode available मिल रहा है यहां से आप add कर सकते हो अपने watch में अपने favorite sports mode को भाई replace नहीं होता, add होता है तो यह काफी बढ़ी अलगा मुझे elevated heart rate और automatic heart rate को आपको गलती से भी on नहीं रखना है भाई क्योंकि यह battery बहुत ज़्यादा खीशता है इन दोनों features को आपको हमेशा off ही रखना है और इसके frequent context में आप total 10 contacts add कर सकते हो, इस से उपर का जगह नहीं है और last option me में आप goal set कर सकते हो क्योंकि आपको एक दिन में कितना step चलना है so thank you दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लेगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूले and don't forget to subscribe तो चलिए मिलता हूं अगले वीडियो में